शेर और गाएं एक जमाने में चार गाएं रहती थी वे चारों बहुत पक्की सहलिया थी वे चारों हमेशा साथ साथ रहती थी और साथ साथ जरने जाती साथ साथ सोती थी इस तरह उनके रहने से उनके शत्रों उनके पास भटकने से भी डरते थी एक गेधर जो शीर के शिकार के बचे कुचे पर अपना पेट भरता था, ठीक से भोजन ना मिलने की कारण बहुत व्याकुल था, उसने सुचा, मुझे किसे तरह इन गायों की एकता को तोड़ना होगा। फिर जब गाये कुछ दूर पर अलग-अलग चर रही थी, तो उसने उनसे कहा, मित्र, तुम्हारे तीन सहलियां तुम्हें अकेली छोड़कर पास के दूसरे खेत जाने वाली हैं, जहां बहुत अनाज है। यही सुनकर गाये दिल में लाव थी, और बोली, ऐसी बात है, तो मैं भी उनसे पहली वहां पहुच जाऊंगी। और एक दूसरे से छिपकर अकेली दूसरे खेत की तरफ गई। एक शीर जो इसी इंतजार में था, उसने उनको मारा और खा गया, और गीदर को भी अपने हिस्से का शिकार मिले।